इरान का एक बहुत बड़ा साथी मिलिश्या हीतु इस वक्त इसराइल के लिए सबसे बड़ी चुनोती बन चुका है यमन के हीतु विद्रोईयों ने वो मिसाइल दिखाई है जो उसने इसराइल पर दागी थी और नेतन याहू का हर डिफेंस सिस्टम उसे रोकने में नाकाम रहा था इसराइल के इस नए डर को लेकर तीन बड़ी बाते पता चली है जो आपको हैरान कर देगी यही वो मिसाइल है जिसने इसराइल को बुरी तरह डरा दिया है यह जहां गिरेगी सब तबा हो जाएगा हूती ने इसकी गैरंटी दे दी है मिसाइल जहां गिरेगी उसका हश्र ऐसा होगा 15 सितंबर के हमले के बाद इसराइल को पता चल गया है कि ना सिर्फ हमास और हिजबुल्ला बलकि यमन के हूती उसके सबसे बड़े दुश्मन है जिसे गंभीरता से लेना होगा क्योंकि यही है इरान का ट्रिपल हेच यह है हूती की बलिस्टिक मिसाइल फिलिस्तीन 2 रेंज 2000 किलोमीटर से ज्यादा फिलिस्तीन 2 को इरान की खैबर शिकन मिसाइल का ही एक वेरियंट या नकल माना जा रहा है हूती की मिसाइल और उसकी लाँचिंग के आफ्टर इफेक्ट्स के बाद यमन की जमीन पर यह मलबा देखिए जिसने अमेरिका की हिम्मत को जला कर राक कर डाला है अगर ये वीडियो बाइडन देख रहे होंगे तो बहुत मायूस होंगे इसमें कोई शक नहीं इन दो तस्वीरों से पूरे पश्चिमेशिया में बहुत ज्यादा खलबली मची हुई है इसराइल के साथ साथ अमेरिका को 440 वोल्ट का जटका लगा है एक तरפ इसराइल पर हमला करने वाले होटी मिलिशिया की मिसाईल है तो दूसरी तरफ अमेरिका के उस ड्रोन का मलबा है जिसे दुनिया का सबसे खतरनाक किलर ड्रोन कहा जाता है जितनी बड़ी यमन की अर्थ विवस्ता नहीं है उससे महंगे तो अमेरिका के ट्रोन है जिसे हूती विद्रोही अपने मिसाइलों से गिरा रहे हैं इन दो तस्वीरों ने यमन के अंदर एक नया जोज बर दिया है इसराइल और अमेरिका का नया फायर ब्रैंट दुश्मन तयार कर दिया है यमन की सड़कों से लेकर बड़े चौराहों तक अमेरिका और इसराइल के खिलाफ गुस्सा देखिए कलेशनिकोफ लहराता ये मजमाही हूती कहा जाता है जो गज़ा और फिलिस्तीन के लिए इसराइल और अमेरिका को लगातार चैलेंज कर रहा है कभी लाल सागर में अमेरिका और इसराइल से जुड़े जहाजों को टार्गेट करके ये धमाके वाकई डराते हैं कभी अमेरिका के किलर ड्रोन को उड़ा कर बताते हुए कि यमन का आसमान उनके लिए सुरक्षित नहीं तो कभी इसराइल की तरफ ना सिर्फ मिसाइल फायर करके बलकि इसराइल के ये डिफेंस को नाकाम साबित करते हुए हूती लगातार चुनौती दे रहे हैं सबसे पहले उस मिसाइल की बाद जिसने ना सिर्फ इसराइल के कैई शेहरों में खौप भर दिया है बल्कि अमेरिका को भी परिशान कर दिया है फिलिस्तीन के जंडे वाले रंग से तयार इस मिसाइल का नाम है फिलिस्तीन-2 और ये एक हाइपरसॉनिक मिसाइल है उती मिलिशिया इस मिसाइल को आसमान की तरफ तान देता है टारगेट इसराइल है इस वक्त यमन का सबसे बड़ा दुश्मन फिर शुरू होता है काउंट डाउन 5,4,3,2,1 और मिसाइल लाँच हो जाती है ये मिसाइल बढ़ जाती है इसराइल की तरफ दूसरे कैमरे से देखिए ये वीडियो एक ड्रोन से बनाये गया है आसमान को चीरते हुए नेतन याहू को बहुत बड़ा शौक देने निकल जाती है ये मिसाइल इसराइल में जहां मिसाइल गिरती है उसकी तस्वीरें डराने वाली है इसराइल से आये वीडियो देखिए इन तस्वीरों में इसराइल का खौफ है इसराइल डरा हुआ है ये साइरन की आवाज नहीं लग रहा है कि इसराइल में जैसे कुछ चिला रहा है बचाओ बचाओ क्योंकि इसराइल पर हुआ है एक ऐसा हमला जिसने इसराइल की तमाम सुरक्षा की गारंटी को फेल्ड साबित कर दिया है इन्ना थी लामलिया ताटी फी इतार मरहलती खामिसा वजात तत्वीज लिजहूद अब्ताल अब्ताल गुट सारूखिया हुटी मिलिशिया का दावा है कि मिसाइल उसी ने तैयार की है और इरान भी यही दावा कर रहा है कि उसे भी इस मिसाइल के बारे में 15 सितंबर को पता चला है जब यमन से ये मिसाइल इसराइल की तरफ दागी कई यमन के हूती विदरोईयों का दावा है कि मिसाइल ने 2040 किलोमीटर का सफर 11 मिनट 30 सेकंड में पूरा किया ये एक हाइपर सौनिक बलिस्टिक मिसाइल थी यानि इसकी रफतार थी एक सेकंड में 3 किलोमीटर यमन से लॉंच होने के बाद ये ऐसी टरजिक्टरी में इसराइल की तरफ बढ़ी तो लाल सागर के उपर से जाकर अपने टारगिट तक पहुँची इस दोरान लाल सागर में अमेरिकी जंगी जहाज के अंटी मिसाइल सिस्टम इसे नही रोक पाए साओी अरब और मिसर भी देखते रहे गए और आखर में जॉर्डन के लावा इस अज्राइल भी इस मिसाइल को रोकने में नाकाम सावित हुआ मीशे जगू कले तिसकोरिट बादियन जे मुजमन लवकर बनमान खुदेदा फिलाल अमेरिका के इस ड्रौन पर बहुत बड़ी आफ़ा था चुकी है अमेरिका ने जिस ड्रौन से अफगानिस्तान में सैकलो टार्गेट खत्म कर दिये जिस ड्रौन से अलजवाहिरी को मारा वही ड्रौन अब यमन में मारा जा रहा है इस वीडियो ने अमेरिका के होश उड़ा दिये हैं इस तस्वीर में आफ साथ देख सकते हैं कि हूती अमेरिका के सबसे खतरनाक MQ-9 ड्रौन के मलबे पर खड़े हैं हूती लडाकों का दावा है कि उन्होंने अक्तुबर 7 के बाद से अब तर अमेरिका के 10 MQ-9 ड्रौन गिरा दिये हैं एक हफ़ते के अंदर ये तीसरा ड्रौन है जिसे हूती ने मार गिराया जबकि 2015 के बाद से ये पंदरवा ऐसा ड्रौन है जिसका हूती ने शिकार किया है हालकि बाइडन की टीम कह रही है कि उसने कोई ड्रौन नहीं खोया है लेकिन यामन के जामर इलाके में ये मलबा कोई और कहानी समेटे हुए है गरीब 300 करोड लुपे का ड्रौन जो 50,000 फीट की उचाई पर उता है उसे हूती की एर डिफेंस मिसाइल ने मार गिराया अमेरिका भी जानता है कि ये काम आसान नहीं है इसराइल पर हमास के हमले के 11 महीने पूरे हो चुके है गजा पर इसराइल के आपरेशन के भी 11 महीने पूरे हो गए है 11 महीनों की तबाही का दोर ऐसा चला है कि युद का एपी सेंटर अब गजा से निकल कर इसराइल और लिबनान बॉर्डर के साथ-साथ यमन और लाल सागर में पहुँच चुका है गजा में चल रही बंबारी के बाद यमन के हुटी प्रो आक्टिव है उनको इरान का पूरा समर्तन भी है वो लाल सागर में इसराइल के जहाजों को निशाना बना रहे हैं अमेरिका और बिटेन के हमले उन्हें डराने में नाकाम रहे हैं उती ने इसराइल और उससे जुड़े जहाजों पर हमले तेज कर दिये हैं वो इसराइल के जहाजों या उसके लिए माल ले जा रहे कारगो शिप को लगातार टार्गेट कर रहे हैं यहीं से एशिया की तरफ से यॉर्प को रास्ता जाता है दुनिया की सबसे एहम शिपिंग लेन मिस्र की स्वेश किनाल से गुजरती है लाल सागर का रास्ता ब्लॉक होने से ये रूट 6,000 किलो मीटर लंबा हो गया है अब समुद्री जहाज अफरीका का चक्कर लगा कर यॉरप पहुँच रहे है इसराइल जाने वाले जहाजों का रास्ता 10,000 किलो मीटर तक लंबा हो गया है तीन से पांच दिन का सफर बढ़ चुका है यानि ज्यादा लागत, ज्यादा वक्त और कारोबार पूरी तरहा चौपट यही है यमन के हूती विद्रोहियों का टार्गेट इसमें कोई शक नहीं कि इसराइल और अमेरिका के सामने यमन नाम का नया खत्रा ना सिर्फ तैयार हो चुका है बलकि अब ऐसी आग उगल रहा है जिसका ठोस जवाब अभी तक दोनों के पास नहीं है यमन में हूती विद्रोहियों के खत्रों को देखते हुए अमेरिका और इसराइल दोनों का गुसा सात्वे आस्मान पर है क्योंकि घजा को लेकर पहले आकरोश के बाद अब यमन सीधा इसराइल के खिलाफ युद्ध शुरू कर चुका है इससे पहले हुती विद्रोहियों ने इसराइल पर ड्रोन और क्रूज मिसाइल से कई हमले किये लेकिन 15 सितंबर का हमला ज्यादा खतरनाक कहा जाएगा इसमें यमन की बिलिस्टिक मिसाइल ने इसराइल के एर डिफेंस को चीड डाला है और अब इसराइल महसूस कर रहा है कि उसकी सबसे बड़ी ताकत खत्म होती जा रही है इसराइल के एर और मिसाइल डिफेंस नेटवर्क नाकाम साबित हो रहे है